Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Bihar SSC 3rd CGL के लिए सेट नंबर 1, जो कि हमारा वॉल्यूम नंबर 4 है। अगर आपने इससे पहले के बाकी के तीनों वॉल्यूम को नहीं देखा है तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 2 का मास्टर वीडियो बना हुआ है और वॉल्यूम 3 का जस्ट मास्टर वीडियो आपको मिल जाएगा। तो इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए, 50 एमसीक्यू देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जड़ मानवता, जिसको हम लोग क्रिटिनिज्म के नाम से भी जानते हैं, निम्न ग्रंथि के अल्प स्राव से होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, थायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि के अल्प स्रावण के कारण होता है। थायराइड ग्रंथि से जो थायराइड हार्मोन निकलता है उसके अपर्याप्त उत्पादन के कारण ये होता है और ज़्यादातर ये छोटे बच्चों में देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। सेकेंड क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सा पद दिल्ली सल्तनत के गुप्तचरों को निर्दिष्ट करता है, यानी गुप्तचरों के लिए यहाँ पे होता था। राइट आंसर ऑप्शन डी, बरीद, ठीक है, बरीद यहाँ पे करेक्ट होगा। और अभी हाल ही में मैंने आपको जो दिल्ली प्रशासनिक व्यवस्था थी उस पर एक शॉर्ट वीडियो बनाया था रिविजन्स के तौर पे, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि गुप्तचर विभाग के जो प्रमुख होते थे उनको किस नाम से जाना जाता था। तो बरीद ए मुमालिक, ठीक है, बरीद ए मुमालिक गुप्तचर विभाग के जो प्रमुख अधिकारी होते थे उनको कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर थर्ड, ये ओन पेओ ओंग जो द्वीप है निम्नलिखित में से किन दो देशों के बीच विवाद क्षेत्र है? ये जो विवाद क्षेत्र है इनकी समुद्री सीमा को लेकर का विवाद है और इस द्वीप का जो क्षेत्रफल की अगर हम बात करते हैं तो 7.29 किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। और ये जो विवाद है उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के मध्य है, तो यहाँ पे हमारा बी बिल्कुल सही आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4, इक्ता शब्द का अभिप्राय क्या है? इक्ता शब्द का अभिप्राय क्या है? तो ध्यान दीजिएगा, इक्ता शब्द का अभिप्राय, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या बनेगा? वेतन के बदले में किसी प्रदेश का राजस्व का उगाही का अधिकार देना, ये इस प्रश्न का राइट आंसर है। इक्ता प्रथा को स्टार्ट किसने किया था? इक्ता प्रथा इल्तुतमिश ने स्टार्ट किया था। बाद में इसको जो कि खिलजी ने, मतलब कि अलाउद्दीन खिलजी ने इसको बंद कराया और पुनः फिरोज शाह तुगलक ने इसको स्टार्ट किया था। तो ये पॉइंट्स याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि किस गवर्नर जनरल यानी कि निम्न गवर्नर जनरलों में से किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास किया था? अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाले कहकर के उपहास किया था, वो कौन थे? तो जिनके समय ये गठन हुआ था वही थे लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन यहाँ पे सही होगा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। दिल्ली में पुराना किला के सामने खैरुल, खैरुल मंजिल या फिर खैरुल उल मनाजिल जो होता है नामक मस्जिद का निर्माण किसने कराया था?
खैरुल मंजिल या फिर खैरुल उल मन मनाजिल जो होता है, इस मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो ऑप्शन डी हो जाएगा माहम अनगा, जो कि पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में इसका निर्माण कराया गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर खैरुल मंजिल की बात करें तो इसका अगर अर्थ बात करें तो सबसे शुभ घर माना जाता है, सबसे शुभ घर। भारत में औपनिवेशिक काल में विटले आयोग जो था उन्नीस सौ उनतीस, इसका उद्देश्य क्या था? विटले आयोग का गठन लॉर्ड इरविन के समय में हुआ और इस आयोग का जो उद्देश्य था ऑप्शन बी होगा श्रमिकों की मौजूदा परिस्थितियों पर सिफारिशें प्रस्तुत करना, ऑप्शन बी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर एट, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए किस शब्द का प्रयोग करते थे? जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा कैवल्य, कैवल्य शब्द का प्रयोग किया जाता था। राजकीय व्यय से संबंधित विभाग दीवान ए वकूफ सृजित करने का श्रेय दिल्ली के किस सुल्तान को जाता है? राजकीय व्यय से संबंधित था दीवान ए वकूफ, इसको सृजित करने का ऑप्शन ए होगा अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने एक वित्त विभाग की स्थापना की थी जिसका नाम क्या था? दीवान मुस्तखराज, ठीक है, दीवान मुस्तखराज। अगला प्रश्न है, हीरा विद्युत प्रवाहित नहीं करता है क्योंकि, यानी हीरा जो होता है वो विद्युत का सुचालक नहीं होता है। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि इसमें कोई भी स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन नहीं होते, यानी कोई भी मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, और विद्युत का संचालन तभी होगा जब किसी भी वस्तु, किसी भी पदार्थ में मुक्त इलेक्ट्रॉन मौजूद हो, स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन मौजूद हो। कहाँ पर भागीरथी और अलकनंदा नदी मिलने पर गंगा बनती है? यानी भागीरथी और अलकनंदा का संगम कहाँ पर होता है ये आपको बताना है। तो इसे हम लोग याद करते हैं देवप्रयाग में, ठीक है, देवप्रयाग यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। अगर कर्णप्रयाग की बात करें तो कर्णप्रयाग में अलकनंदा के साथ साथ कौन सा मिलता है? पिंडार नदी, ठीक है। अलकनंदा सभी में कॉमन होती है, ये याद रखिएगा। रुद्रप्रयाग कैसे याद रखते हैं? अमरूद, यानी अलकनंदा और मंदाकिनी के संगम कहाँ पर होता है? रुद्रप्रयाग में होता है, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि भारत में लोकपाल एवं लोकायुक्त की स्थापना का सुझाव दिया गया था किसके द्वारा? प्रशासनिक सुधार आयोग उन्नीस सौ छियासठ में जब मोरारजी देसाई की अध्यक्षता में ये दिया गया था। यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाला उपग्रह नहीं है? यानी कि हमारे सौरमंडल में कौन से दो उपग्रह, सॉरी दो ग्रह हैं जिनका कोई भी अपना उपग्रह नहीं है? तो वो दो ग्रह हो जाते हैं बुध और शुक्र, यानी बी आंसर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बुध और शुक्र, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किसी सभ्यता को, यानी किस सभ्यता को नील नदी की वरदान कहा जाता है? नील नदी का वरदान कहा जाता है।
तो ध्यान दीजिएगा, किस सभ्यता को नील नदी का वरदान कहा जाता है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा मिस्र की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता ऑप्शन डी। अच्छा बताइए नीचे कमेंट करके कि मिस्र की राजधानी क्या होती है, मिस्र की राजधानी का नाम क्या है, कमेंट करके बताइएगा। हंगहो नदी किस में गिरती है? हंगहो नदी किस में गिरती है? तो ये जाकर के पीली सागर में गिरता है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा, पीली सागर में। नेक्स्ट वन की अधिपादप, जिसको हम लोग एपीफाइट्स कहते हैं, मुख्यतः पाए जाते हैं। अधिपादप जो होते हैं मुख्यतः पाए जाते हैं किस टाइप के वनों में? तो ये मिलते हैं विषुवतीय वनों में, विषुवतीय वनों में ऑप्शन डी को टिक करेंगे, विषुवतीय वनों में। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए कि भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं। भूमध्य रेखा जो हमारे ग्लोब पर जीरो डिग्री गुजरता है, इसी को कहा जाता है इक्वेटर या फिर भूमध्य रेखा, ठीक है, या फिर विषुवत रेखा भी कहते हैं। तो विषुवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा के निकट किस तरह के वन पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय वन मिलता है, डी करेक्ट होगा, उष्णकटिबंधीय वन मिलता है। और एक प्रश्न ये पूछा जाता है कि भूमध्य रेखा कितने देशों से होकर के गुजरती है? टोटल तेरह देशों से होकर के गुजरती है, ये याद रखिएगा, ठीक है, तेरह देशों से होकर के गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस क्षेत्र के चरागाह को वेल्ड कहा जाता है? अभी मैंने हाल ही में आपको विश्व के जो प्रमुख घास के मैदान है, घास के स्थल है, उस पर एक पार्टिकुलर वीडियो बनाया था और उसमें मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया था कि विश्व में जो भी घास प्रचलित हैं, जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, उस पर मैंने अच्छे तरीके से आपको समझाया कि उष्णकटिबंधीय घास कौन थे, शीतोष्णकटिबंधीय घास कौन थे। तो वेल्ड हमने देखा था एक प्रकार का शीतोष्णकटिबंधीय घास का मैदान है जो कि दक्षिण अफ्रीका में देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, इनमें से कोई भी नहीं, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। वेल्ड दक्षिण अफ्रीका का शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है, जबकि सवाना उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है दक्षिण अफ्रीका का। तो ये दोनों क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, दोनों को याद रखिएगा। झूम क्या होता है? तो ध्यान देंगे, झूम एक प्रकार का कृषि का ही प्रकार होता है, कृषि का स्थानांतरीय रूप होता है। तो यहाँ पे बी होगा, कृषि का एक प्रकार होता है, ऑप्शन बी। ज़्यादातर ये पूर्वोत्तर भारत में देखने को मिलता है, खास करके नागालैंड में ये ज़्यादा प्रचलित है। देखिए अगला प्रश्न ये कह रहा है कि चेरोकॉन कहाँ की लोक नृत्य शैली है? चेरोकॉन कहाँ की लोक नृत्य शैली है? तो इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मिजोरम। ठीक है, मिजोरम को टिक करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति की बैठक में उपस्थित रहता है? लोक लेखा समिति की बैठक में उपस्थित रहता है, तो यहाँ पे सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। तो ऑप्शन सी को टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि अपना त्यागपत्र देने के बाद भारत में एक मंत्री को अपने त्यागपत्र के विषय में लोकसभा में व्यक्तिगत वक्तव्य देने के लिए किसकी अनुमति की आवश्यकता होती है?
किसकी आवश्यकता होती है? तो स्पीकर की, यानी कि अध्यक्ष की। यहाँ पे सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न कि संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का एक ही बार प्रयोग हुआ है और यह कब हुआ है? यानी हमारे पूरे संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग सिर्फ और सिर्फ एक बार किया गया और ये अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत देखने को मिलता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर ए होगा। संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? संघीय मंत्रिमंडल का पुनर्गठन किसकी रिपोर्ट पर आधारित था? तो ऑप्शन ए हो जाएगा गोपाल स्वामी अयंगर। ऑप्शन ए को टिक करके आगे बढ़ेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वन बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? बताइए कौन सा अनुच्छेद? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, अनुच्छेद 105। अनुच्छेद 105 यहाँ पे करेक्ट होगा और ये प्रश्न बहुत बार पूछा भी गया तो इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि सूचना का अधिकार अधिनियम बताइए किसके तहत प्रत्येक नागरिक को यह विधिक अधिकार प्राप्त हो गया कि वह सार्वजनिक संस्थाओं से आवश्यक सूचना प्राप्त कर सकते हैं? सूचना का अधिकार, राइट टू इन्फॉर्मेशन, जिसको आरटीआई कहा जाता है, ये आपका 2005 के साथ सही होगा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। ठीक है, 2005। अगला प्रश्न कि गुलाम वंश के शासक इल्तुतमिश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और असत्य कथन को चुनें। यानी इल्तुतमिश के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो चलिए देखते हैं। इल्तुतमिश कुतुब मीनार के निर्माण को पूर्ण करवाया, बिल्कुल सही है। इसकी नींव कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी थी, लेकिन इसको पूर्ण करवाया था इल्तुतमिश ने। सबसे पहले शुद्ध अरबी सिक्के इल्तुतमिश ने ही जारी किए थे। तुर्कान चहलगानी नाम से एक संगठन बनाया था जिसमें चालीस सरदारों का संगठन था, जिसको तुर्कान चहलगानी के नाम से जाना गया था। तो ये तीनों के तीनों पॉइंट्स बिल्कुल सही है, कोई भी यहाँ पे असत्य नहीं हुआ, इसलिए ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। अगला प्रश्न है कि खिलजी वंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही कथन चुनें। खिलजी वंश के संदर्भ में तो यहाँ पे देखिए तीन पॉइंट्स दिए गए, तीनों को पढ़िए और बताइए कि क्या सही होगा, कौन सा कथन सही है। पहला पॉइंट्स कि खिलजी वंश के स्थापना जून 1990 में जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी ने की थी, बिल्कुल सही है। फिरोज़ खिलजी ने किलोखरी को अपना राजधानी बनाया था, ये भी सही है। तो इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट कि अलाउद्दीन खिलजी ने किलोखरी में फिरोज़ खिलजी की हत्या कर 22 अक्टूबर बारह सौ छियानवे को दिल्ली का सुल्तान बना। देखिए 22 अक्टूबर बारह सौ छियानवे को ये दिल्ली का सुल्तान बना, ये सही है, लेकिन इसकी हत्या यानी कि फिरोज़ खिलजी की हत्या किलोखरी में नहीं की गई थी, ये की गई थी कड़क कड़ा मानिकपुर करके इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में एक स्थान था, वहाँ पर अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। तो ये पॉइंट गलत है, इसलिए सही आंसर सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन डी को टिक करेंगे, एक और दो सही होगा। इसके बाद अगला प्रश्न कि संविधान निर्मात्री सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा प्रस्तुत किए गए थे?
और ये क्वेश्चन हमने कई बार डिस्कस किया। उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। अब आपसे एक क्वेश्चन है कि कब पेश किया गया था, ये नीचे आप कमेंट करके बताएंगे। चलिए इसके बाद हमारा अगला प्रश्न बनता है कि उपसौर, उपसौर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ध्यान दीजिएगा, उपसौर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। एक होता है उपसौर, एक होता है अपसौर। तो उपसौर या फिर अपसौर दोनों जो होता है वो पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी के संबंध में, ये पॉइंट तो सही है। इसके बाद नेक्स्ट वन है कि पृथ्वी और सूर्य के बीच अधिकतम दूरी को उपसौर कहते हैं, ये पॉइंट गलत है। अधिकतम दूरी को अपसौर कहा जाता है, न्यूनतम दूरी को उपसौर कहते हैं। और न्यूनतम दूरी हमेशा तीन जनवरी को होती है, तीन जनवरी को होती है, ठीक है। अधिकतम दूरी की जो घटना होती है वो चार जुलाई को घटित होती है। तो यहाँ पर ये पॉइंट भी गलत है, ये पॉइंट भी गलत है, सही केवल और केवल ए होगा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि जमैका की राजधानी कहाँ है? जमैका की राजधानी कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए किंगस्टन, ठीक है। जमैका की राजधानी किंगस्टन होता है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जिसको एफ ए टी एफ के नाम से जाना जाता है, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका मुख्यालय पेरिस में पड़ता है, यानी ऑप्शन सी हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर, पेरिस में। निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है। तो लोक स्वास्थ्य का अनुरक्षण जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये स्थानीय स्वशासन के अंतर्गत नहीं आता है। और स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो लॉर्ड रिपन को माना जाता है, ये पॉइंट याद रखेंगे। ऋतुओं में परिवर्तन का कारण क्या है? ऋतुओं में परिवर्तन का कारण क्या होता है? तो ध्यान देंगे, ऋतु में परिवर्तन का कारण सूर्य के चारों ओर जो पृथ्वी के स्थिति में परिवर्तन होता है इसके कारण, यानी जिसको हम लोग किस नाम से जानेंगे, परिभ्रमण, परिभ्रमण या फिर इसको इंग्लिश में रेवोल्यूशन कहा जाता है। तो सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण ही ऋतु परिवर्तन होता है, इसलिए यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न बनता है कि चार्ल्स डार्विन की पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज कब प्रकाशित हुई थी? अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता है कि द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसकी पुस्तक है, तो चार्ल्स डार्विन की है। और ये प्रकाशित कब हुई थी, तो ध्यान रखिएगा अट्ठारह सौ उनसठ ईस्वी में, ऑप्शन डी हो जाएगा अठारह सौ उनसठ में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पादप कोशिका भित्ति मुख्यतः किसकी बनी होती है? पादप कोशिका भित्ति मुख्यतः किसकी बनी होती है? तो पादपों की कोशिका भित्ति सेलुलोज की बनी होती है। सही आंसर ऑप्शन ए होगा।
सूर्य के चारों ओर एक स्थित कक्षा में पृथ्वी की गति को क्या कहते हैं? सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की जो गति होगी उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? चारों ओर गति को परिभ्रमण कहते हैं, यानी कि रिवोल्यूशन कहते हैं। परिभ्रमण करेक्ट होगा। अच्छा, परिक्रमण क्या होता है? परिक्रमण जिसको हम लोग घूर्णन गति भी कहते हैं, जो दैनिक गति होती है। और घूर्णन के कारण क्या होता है कि दिन और रात का होना, अक्सर ये पूछा भी जाता है कि पृथ्वी पर दिन और रात का होना किस कारण होता है, तो ये आपका परिक्रमण यानी कि घूर्णन के कारण। पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूर्णन को कहते हैं परिक्रमण। तो फिलहाल यहाँ पे करेक्ट आंसर परिभ्रमण होगा, ऑप्शन ए होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है? पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या है? तो ऑप्शन ए को टिक करेंगे, गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति। और पांचवी पंचवर्षीय योजना कब से कब मानी जाती है? तो 1974 से लेकर के 1978 तक, एक वर्ष पहले ही इसको समाप्त की गई थी। और इसके बाद क्या स्टार्ट किया गया था? अनवरत योजना, जिसको रोलिंग प्लान के नाम से जानते हैं। देखिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि सूची वन को सूची दो के साथ सम्मिलित करना, एक तरफ राष्ट्रीय वन अभ्यारण्य, दूसरी तरफ राज्य के साथ मैच करना। तो कोशिश करिए कौन किसके साथ मैच होगा। देखिए कांगेर घाटी जो राष्ट्रीय वन है ये पड़ता है आपका छत्तीसगढ़ में, यानी कि फर्स्ट का फर्स्ट के साथ मैच होगा। नागरहोल कहाँ पर पड़ता है? कर्नाटक में, तो सेकंड का डी के साथ। तो देखिए फर्स्ट ये और बी आपका फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। उस तरह से कुगती वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर पड़ता है? तो ये हिमाचल प्रदेश में ही है। सुल्तानपुर ये हरियाणा में है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला है कि 2001 से लेकर के 2011 में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर वाला पहला जो राज्य था मेघालय था। तो दूसरे स्थान पर कौन सा राज्य था जो कि सर्वाधिक वृद्धि दर्ज किया था? वो है आपका अरुणाचल प्रदेश। और सबसे कम के बारे में हम जानते हैं नागालैंड था, जो कि निगेटिव, ठीक है, निगेटिव था। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न बनता है कि सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा धर्मचक्र प्रवर्तन। ठीक है, धर्मचक्र प्रवर्तन, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। और ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है, इसको याद रखिएगा। महाभिनिष्क्रमण गृहत्याग को कहते हैं, महापरिनिर्वाण इनकी मृत्यु को कहा जाता है। अगला प्रश्न, गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ध्यान रखेंगे गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना की गई थी कहाँ पर? ऑप्शन बी होगा वैशाली में। ठीक है, वैशाली यहाँ पे करेक्ट आंसर है, option B. Question number 43, ELISA जो परीक्षण होता है आमतौर पर एड्स के लिए किया जाता है, तो एलिजा में ई का पूर्ण रूप क्या होगा? यानी कि सबसे पहले आपको एलिजा का फुल फॉर्म पता होना चाहिए। तो देखिए तो एलिजा का पूर्ण रूप होता है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेट असे। तो यहाँ पे सही आंसर हमारा बन जाएगा option C, enzyme. Enzyme linked immunosorbent sorbent होता है और एक होता है असे। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, एंजाइम यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट वन है कि ग्लूकेगॉन हार्मोन्स निम्नलिखित में से कहाँ से स्रावित होता है? ग्लूकेगॉन हार्मोन्स कहाँ से स्रावित होता है? तो इसका सही आंसर बन जाएगा ऑप्शन सी, अग्नाशय से स्रावित होता है। ऑप्शन सी को टिक करेंगे, अग्नाशय से। निम्नलिखित में से कौन सा नियम किसी वायु के तापमान और आयतन के बीच सीधा संबंध प्रदर्शित करता है? वायु के तापमान यानी कि टेम्परेचर और आयतन यानी कि वॉल्यूम के बीच सीधा संबंध प्रदर्शित करता है। तो देखिए ध्यान रखिएगा, एक होता है, हम इसको याद रखने के लिए क्या कहते हैं, चार्ल्स का टीवी याद रख लीजिए, ठीक है, चार्ल्स का नियम होता है, तो चार्ल्स का टीवी याद रखिए, टी से टेम्परेचर और वॉल्यूम के बीच संबंध दर्शाता है। एक होता है बॉयल का नियम, तो बॉयल के नियम में हमें क्या देखने को मिलता है, बॉयल के नियम जो होता है वो गैसों का आयतन गैसों के दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि जो पी होता है वो वन बाई we के इस तरह से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें प्रेशर और वॉल्यूम के देखने को मिलता है, ये आपका बॉयल का नियम है। लेकिन चार्ल्स के नियम में टेम्परेचर और वॉल्यूम होता है, तो इस तरह से याद रखेंगे, चार्ल्स का टीवी याद रख लीजिए, बस काम चल जाएगा। एक अगर याद रहेगा दूसरा ऑटोमेटिक याद रहेगा, इसलिए बी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट वन क्या बनता है कि पैदल चलने वालों और साइकिल चालकों के लिए 300 मीटर लंबे अटल ब्रिज का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो ध्यान देंगे अटल ब्रिज का उद्घाटन कहाँ पर किया गया, तो ऑप्शन बी हो जाएगा गुजरात में, गुजरात करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट वन की हाल ही में टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए? टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं रोहित शर्मा, रोहित शर्मा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश का पहला भूकंप स्मारक स्मृति बनाया है, समर्पित किया, कहाँ स्थित है? भूकंप स्मारक स्मृति को भुज में, गुजरात के भुज में, ऑप्शन बी। कौन सा देश उष्णकटिबंधीय चक्रवात मा ऑन की चपेट में आया है? मा ऑन की चपेट में आया है कौन सा उष्णकटिबंधीय चक्रवात मा ऑन की चपेट में कौन सा देश आया? फिलीपींस करेक्ट होगा, ऑप्शन डी फिलीपींस। अगला प्रश्न कि 2022 में रक्षा अनुसंधान और विकास परिषद यानी डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? डीआरडीओ के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Samir V Kamat, Samir V Kamat, option B को टिक करेंगे। तो आशा करते हैं कि आप लोग को आज का ये सेशन अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ अधिक से अधिक शेयर करिए। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए, इसी प्रकार के रोजाना एक न्यू वीडियोस के लिए, एक फ्रेश एड के लिए। तो हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.